Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, CTET 14-15 दिसंबर को टारगेट करते हुए हमारी SST classes continue है, जिसमें हमारा पॉलिटी चल रहा है, ठीक है। और ये क्लास 8 की पॉलिटी चल रही है, जिसमें आज हम लोग चैप्टर नंबर 4 कवर करने वाले हैं। न्यायपालिका इतना इम्पॉर्टेंट, इतना महत्वपूर्ण चैप्टर है। इस एक चैप्टर से टोटल हमको 15 प्रश्न मिले हैं, ठीक है। 2023 और 24 के मिलाकर के टोटल 15 प्रश्न इस चैप्टर से पूछे गए हैं। बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है। पहले हम इस चैप्टर को कवर करते हैं, फिर इस चैप्टर से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए हैं लास्ट में वो प्रश्न हम साथ में ही डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। आइए समझते हैं। चैप्टर का नाम ही न्यायपालिका है, तो सबसे पहले हम न्यायपालिका की भूमिका को समझेंगे। देखिए, अदालतें बहुत सारे मुद्दों पर फैसले सुनाती हैं। ओके, बिल्कुल क्लियर, बहुत सारे मुद्दे होते हैं जिन पर अदालतें हमें फैसले सुनाती हैं। वे ये तय कर सकती हैं कि टीचर्स को विद्यार्थियों की पिटाई नहीं करनी चाहिए। अदालतें राज्यों के बीच नदियों के पानी के बंटवारे पर फैसले दे सकती हैं कि किस राज्य को कितना पानी मिलेगा। अदालतें किसी अपराध के लिए लोगों को सजा दे सकती हैं। किसी ने कोई अपराध किया है, उसके लिए सजा कौन दे सकता है? न्यायालय, अदालतें। न्यायपालिका के कामों को मोटे तौर पर कुछ निम्नलिखित भागों में बांटा जा सकता है, जैसे विवादों का बंटवा निपटारा हो गया। न्यायिक व्यवस्था नागरिकों, नागरिक व सरकार, दो राज्य सरकारों और केंद्र तथा राज्य सरकारों के बीच पैदा होने वाले विवादों को हल करने की क्रियाविधि मुहैया कराती है। जो न्यायिक व्यवस्था है वह नागरिकों, नागरिक और सरकार के बीच, दो राज्य सरकार या केंद्र राज्य सरकार के बीच जो विवाद पैदा हुआ है उसको हल करने की क्रियाविधि मुहैया कराती है कौन? न्यायिक व्यवस्था, ठीक है। न्यायिक समीक्षा कहो या इसको न्यायिक पुनरीक्षण भी कहा गया है, रिव्यू, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू इसको कहते हैं। न्यायिक समीक्षा। संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से किसके पास होता है? न्यायपालिका के पास होता है। प्रश्न पूछा गया है कि संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से किसके पास है? तो वो न्यायपालिका के पास ही होता है। इस नाते यदि न्यायपालिका को ऐसा लगता है कि संसद के द्वारा पारित किया गया कोई कानून संविधान के ढांचे का उल्लंघन करता है तो वह उस कानून को रद्द कर सकती है। ठीक है, न्यायपालिका जो है उसके पास यह अधिकार है कि यदि संसद के द्वारा कोई ऐसा कानून पारित कर दिया गया है जो संविधान का उल्लंघन करता है तो न्यायपालिका उस कानून को रद्द कर सकती है या फिर उसका दोबारा से रिव्यू करने के लिए कह सकती है, दोबारा से उसको रिव्यू कर सकती है। ये अधिकार किसके पास है? न्यायपालिका के पास होता है, क्योंकि संविधान की व्याख्या का अधिकार भी उसी के पास है। किसके पास? न्यायपालिका के पास। कानून की रक्षा और मौलिक अधिकारों को व्यवहार में लाना, उस पर काम करना या क्रियान्वयन करना। अगर देश के किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ है तो वह सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में जा सकता है, अपनी बात रख सकता है। जो उसके साथ उल्लंघन, जो उसके साथ जो भी हुआ है वो भारत का सर्वोच्च न्यायालय आपके सामने है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो ये है भारत का सर्वोच्च न्यायालय, इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी। आपको पता है इसी दिन हमारा देश गणतंत्र बना था। अपने पूर्ववर्ती फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की भांति यह न्यायालय भी पहले संसद भवन के भीतर संसद भवन के भीतर चेंबर ऑफ प्रिंसेस में हुआ करता था। उन्नीस सौ अट्ठावन में इस इमारत में इसको स्थानांतरित कर दिया गया था। इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड। स्वतंत्र न्यायपालिका क्या होती है, आइए इस पर नजर डालते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके सामने है। स्वतंत्र न्यायपालिका क्या होती है? कल्पना कीजिए कि एक ताकतवर नेता जिसने आपके परिवार की जमीन पर कब्जा कर लिया है। आप एक ऐसी व्यवस्था में रहते हैं जहां नेता किसी न्यायाधीश को उसके पद से हटा सकते हैं। आपके यहां की व्यवस्था कैसी है जहां नेता न्यायाधीश को उसके पद से हटा सकते हैं या उसका ट्रांसफर करवा सकते हैं। जब आप इस मामले को अदालत में ले जाते हैं तो न्यायाधीश भी नेता की हिमायत करता दिखाई देता है। नेता ने ही आपकी जमीन पर कब्जा किया है, लेकिन आपके यहाँ की व्यवस्था कैसी है? जो नेता चाहेगा वो होगा, क्योंकि क्योंकि न्यायाधीश के ऊपर नेता का क्या है, कंट्रोल है। इससे क्या होगा, न्यायाधीश भी नेता की ही हिमायत करेगा भाई, उसी के पक्ष में बात करेगा। नेताओं का न्यायाधीश पर जो नियंत्रण रहता है उसकी वजह से न्यायाधीश स्वतंत्र रूप से फैसले नहीं ले पाते, क्योंकि उन्हें अपनी नौकरी, अपनी कुर्सी बचानी होती है। स्वतंत्रता का ये अभाव न्यायाधीश को इस बात के लिए मजबूर कर देगा कि वह हमेशा नेता के ही पक्ष में फैसला सुनाए, क्योंकि यहाँ पे स्वतंत्रता का अभाव है उस न्यायाधीश के लिए।
तो उसके सामने मजबूरी हो जाएगी नेता के ही पक्ष में फैसला सुनाएंगे, सुनाने की। हम ऐसे बहुत सारे किस्से जानते हैं जहां अमीर और ताकतवर लोगों ने न्यायिक प्रक्रिया को प्रभावित करने का प्रयास किया है, लेकिन भारतीय संविधान इस तरह की दखल अंदाजी को बर्दाश्त नहीं करता, स्वीकार नहीं करता। इसलिए हमारे संविधान में न्यायपालिका को पूरी तरह स्वतंत्र रखा गया है। ध्यान रखिएगा, हमारे संविधान में न्यायपालिका पूरी तरह से स्वतंत्र है अपना फैसला सुनाने को। हमारी न्यायपालिका पर किसी अमीर, गरीब, उच्च पद वाले किसी नेता का कोई फर्क नहीं पड़ता। इस स्वतंत्रता का एक पहलू है कि शक्तियों का बंटवारा किया गया है, कौन सी शक्ति किसके पास रहेगी। जैसा कि आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, ये हमारे संविधान की एक बुनियादी पहलू है। इसका मतलब यह है कि विधायिका और कार्यपालिका जैसी सरकार की अन्य शाखाएं न्यायपालिका के काम में दखल नहीं दे सकती। यहाँ से प्रश्न पूछा गया है कि क्या विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के काम में दखल दे सकती हैं? नहीं, कदापि नहीं दे सकती। आ, जो है कि उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती न्यायपालिका के काम में। अदालतें सरकार के अधीन नहीं हैं, अदालतों पर सरकार का कंट्रोल नहीं है, ना ही वे सरकार की ओर से काम करती हैं। इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड। शक्तियों के इस बंटवारे को दुरुस्त रखने के लिए यह भी महत्वपूर्ण है कि उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति में सरकार की अन्य शाखाओं का कोई दखल नहीं होना चाहिए। इसीलिए एक बार नियुक्त हो जाने के बाद किसी न्यायाधीश को हटाना बहुत मुश्किल होता है। इतनी बात होती है क्लियर। हम समझते हैं पॉइंट्स को आगे। पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट कहता है न्यायपालिका की यह स्वतंत्रता आंदोलनों अदालतों को भारी ताकत देती है। न्यायपालिका के पास ये जो स्वतंत्रता है कि न्यायाधीश स्वतंत्र होकर के अपने फैसले सुनाते हैं, किसी के दबाव में आकर के नहीं, ये जो फ्रीडम है यही तो न्यायपालिका की ताकत है कि उस पर किसी का दबाव नहीं है। इसके आधार पर वे विधायिका और कार्यपालिका द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोक सकती है। न्यायपालिका देश के नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा में भी अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि अगर किसी को लगता है कि उसके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, हनन हुआ है, तो वह अदालत में अपनी याचिका लेकर के जा सकता है। भारत में अदालतों की संरचना कैसी है, आइए इसको समझते हैं।
हमारे देश में तीन अलग-अलग स्तर पर अदालतें होती हैं, ठीक है। निचले स्तर पर बहुत सारी अदालतें होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक से समझिएगा। निचले स्तर पर बहुत सारी अदालतें होती हैं, सबसे ऊपरी स्तर पर केवल एक अदालत होती है। समझे पॉइंट को। जो निचला स्तर है भाई, ये, ये एक ये स्तर हो गया, एक ये स्तर हो गया, एक ये स्तर हो गया। ये जो निचला स्तर होता है यहाँ पर कई सारी अदालतें होती हैं, लेकिन ये जो टॉप पे है इस लेवल पर एक अदालत होती है। जिन अदालतों से लोगों का सबसे ज़्यादा ताल्लुक होता है उन्हें अधीनस्थ न्यायालय या फिर जिला अदालत भी कहते हैं, ठीक है। ये अदालतें आमतौर पर ज़िले या तहसील के स्तर पर या किसी शहर में होती हैं। ये बहुत तरह के मामलों को सुनवाई करती हैं। प्रत्येक राज्य जिलों में बटा होता है और हर जिले में एक जिला न्यायाधीश भी होता है। प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होता है, हर स्टेट के पास एक उच्च न्यायालय भी होता है और ये अपने राज्य की सबसे ऊंची अदालत होती है। किसी भी स्टेट की सबसे ऊंची अदालत कौन होती है? उच्च न्यायालय। उच्च न्यायालयों से ऊपर सर्वोच्च न्यायालय होता है, ठीक है। आई बात समझ में? पहले जो है, पहले होती है निचले स्तर पर, ठीक है, जो, जिसे हम जिला अदालत कहते हैं। फिर उसके बाद आता है हमारा स्टेट लेवल पे, जिसको हम उच्च न्यायालय कहते हैं, राज्य का जो होता है उच्च न्यायालय, ठीक है। सबसे निचले स्तर पर जिला अदालत, उससे ऊपर उच्च न्यायालय, तीसरे स्तर पर जो सबसे टॉप पर होती है उसे हम सर्वोच्च न्यायालय कहते हैं। ये ठीक है, उच्च न्यायालयों से ऊपर सर्वोच्च न्यायालय होता है। यह देश की सबसे बड़ी अदालत है जो नई दिल्ली में स्थित है। देश के मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया होते हैं। प्रश्न पूछा गया है कि देश के मुख्य सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया कौन होते हैं? देश के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के फैसले देश के बाकी सारी अदालतों को मानने पड़ते हैं, चाहे फिर वो स्टेट लेवल की हो, चाहे फिर वो उच्च अदालत हो या फिर जिला जिला अदालत हो, इन सबको सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को मानना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे तीन स्तर दिए हैं, निचले अदालत की सर, निचली अदालत, यहाँ पे जिला अदालत होती है, यहाँ पे उच्च न्यायालय उच्च अदालत और यहाँ पे सर्वोच्च अदालत। आगे समझते हैं, यहाँ पे मद्रास का उच्च न्यायालय आपको फोटो में दिख रहा है। चलिए, यहाँ पे उच्च न्यायालयों की स्थापना सबसे पहले अठारह सौ बासठ में कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में की गई। ये तीनों प्रेसिडेंसी शहर थे, ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछ लेगा। दिल्ली उच्च न्यायालय का गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ।
आज देश भर में 25 उच्च न्यायालय हैं। बहुत सारे राज्यों के अपने उच्च न्यायालय हैं, जबकि पंजाब और हरियाणा का एक साझा उच्च न्यायालय चंडीगढ़ में है, जो पंजाब और हरियाणा का है। ठीक है, दूसरी तरफ चार पूर्वोत्तर राज्य असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के लिए गुवाहाटी में एक ही उच्च न्यायालय रखा गया है। 1 जनवरी 2019 से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में अलग-अलग उच्च न्यायालय हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के नज़दीक पहुंचने के लिए कुछ उच्च न्यायालयों की राज्य के अन्य हिस्सों में खंडपीठ भी हैं, यानी कि उनकी बेंच भी हैं। इतनी बात क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं, अब ये हम लोग कवर करेंगे। क्या विभिन्न स्तरों की ये जो अदालतें होती हैं, भाई जिला अदालत, उच्च न्यायालय, उच्च अदालत, सर्वोच्च अदालत, ये जो अलग-अलग लेवल की अदालतें होती हैं, क्या ये एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं? जी हाँ, ये सभी एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। भारत में हमारे पास एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है। कैसी व्यवस्था है? एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि ऊपरी अदालतों के फैसले नीचे की सारी अदालतों को मानने होते हैं। ठीक है, जिस जो सर्वोच्च न्यायालय का जो फैसला आ गया, उच्च न्यायालय भी मानेगा, जिला न्यायालय भी मानेगा। इस एकीकरण को समझने के लिए अपील की व्यवस्था को देखा जा सकता है। अगर किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि निचली अदालत के द्वारा दिया गया फैसला सही नहीं है, मान लीजिए हम जिला अदालत गए, वहाँ हमें फैसला सही नहीं मिला या हमें न्याय नहीं मिला, तो वो उससे ऊपर की अदालत में अपील कर सकता है, वो उच्च न्यायालय जा सकता है, वो सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है। ठीक है, अपील की व्यवस्था को समझने के लिए आइए एक मुकदमे पर विचार करें। ये राज्य दिल्ली प्रशासन बनाम लक्ष्मण कुमार और अन्य का मुकदमा है जो निचली अदालत से सर्वोच्च न्यायालय तक लड़ा गया। कैसे लड़ा गया, क्या बात हुई थी, आइए समझते हैं। 1980 के फरवरी महीने में लक्ष्मण कुमार ने 20 वर्षीय सुधा गोयल से विवाह किया। दिल्ली में एक फ्लैट में वो रहते थे, जहां लक्ष्मण के भाई और उनके परिवार भी रह रहे थे। दो दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी, दो दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी को सुधा की अस्पताल में मौत हो गई। वो जली हुई थी। सुधा के घर वालों ने अदालत में मुकदमा कर दिया। जब निचली अदालत के सामने ये मुकदमा आया तो चार पड़ोसियों को भी गवाह के तौर पर बुलाया गया। पड़ोसियों ने अपने बयान में कहा कि 1 दिसंबर की रात को उन्होंने सुधा की चीख सुनी थी और मामला जानने के लिए वे बलपूर्वक लक्ष्मण के घर में घुसे कि आखिर देखें तो मैटर हुआ क्या है। वहाँ उन्होंने देखा कि सुधा की साड़ी से आग की लपटें उठ रही थी। उन्होंने सुधा को एक बोरे और कंबल में लपेटकर आग बुझाई। सुधा ने उन्हें बताया कि उसकी सास शकुंतला ने उसके ऊपर मिट्टी का तेल डाला था और लक्ष्मण कुमार ने आग लगाई थी। मुकदमे के दौरान सुधा के परिवार, परिवार वालों और एक पड़ोसी ने कहा परिवार वालों और एक पड़ोसी ने कहा, क्या कहा कि सुधा के ससुराल वाले उसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट करते थे। उनकी डिमांड थी कि पहले बच्चे के पैदा होने पर उन्हें एक बड़ी रकम, एक स्कूटर और एक फ्रिज दिया जाए। अपने बचाव में लक्ष्मण और उसकी माँ ने कहा कि सुधा दूध गर्म कर रही थी, तभी उसकी साड़ी में आग लग गई। इन सभी बयानों और साक्ष्यों के आधार पर निचली अदालत ने, जो जिला अदालत थी, निचली अदालत ने लक्ष्मण, उसकी माँ शकुंतला और सुधा के जेठ सुभाष चंद्र को दोषी करार दिया। तीनों को मौत की सज़ा सुनाई गई। ठीक है, ये सब हुआ। फिर हुआ यूँ कि उन्नीस सौ तिरासी, तीन साल बाद उन्नीस सौ तिरासी के नवंबर महीने में तीनों आरोपियों ने इस फैसले के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील दायर कर दी। दोनों तरफ के वकीलों के तर्क सुनने के बाद उच्च न्यायालय ने फैसला लिया कि सुधा की मौत एक दुर्घटना थी, वह मिट्टी के तेल से जलने वाले स्टोव से जली थी। अदालत ने लक्ष्मण, शकुंतला, सुभाष चंद्र बोस तीनों को बरी कर दिया। ठीक है, इतनी बात कर तीनों को बरी कर दिया। शायद आपको कक्षा सात की किताब में महिला आंदोलन पर केंद्रित चित्र निबंध याद रहेगा। उसमें हमने पढ़ा था कि उन्नीस सौ अस्सी के दशक में देश भर के महिला संगठन दहेज हत्याओं के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। उन्हें इस बात पर दुख था कि अदालतें इस तरह की घटनाओं में दोषियों को दंडित नहीं कर पा रही हैं। उच्च न्यायालय के उपरोक्त फैसले ने ऐसी जागरूक महिलाओं को काफ़ी परेशान कर दिया। उन्होंने कई जगह धरने प्रदर्शन किए। उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में एक और अपील दायर कर दी। यह appeal Indian Federation of Women Lawyers नामक संगठन की तरफ से दायर की गई थी। फिर देखिए पाँच साल हो गए उसको मरे हुए। उन्नीस सौ पचासी में सर्वोच्च न्यायालय ने लक्ष्मण और उसकी माँ व भाई को बरी करने के फैसले के खिलाफ अपील पर सुनवाई कर दी। पहले जिला अदालत की बात हो रही थी, फिर उच्च न्यायालय गए, अब सर्वोच्च न्यायालय में आए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो बरी हुए थे उनके खिलाफ सुनवाई शुरू कर दी। वकीलों के तर्क सुनने के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने जो फैसला दिया वह उच्च न्यायालय के फैसले से अलग था। सर्वोच्च न्यायालय ने लक्ष्मण और उसकी मां को तो दोषी पाया, लेकिन सुभाष चंद्र को आरोपों से बरी कर दिया क्योंकि उसके खिलाफ पर्याप्त सबूत नहीं थे। सर्वोच्च न्यायालय ने दोनों आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुना दी। तो इस तरीके से आपने समझा कि कैसे वो जिला अदालत से, जिला न्यायालय से उच्च न्यायालय गए, फिर वहाँ से वो सर्वोच्च न्यायालय गए, तब उनको पूरा जो है कि जो भी उनके जो फैसला सुनना था उनको सुना दिया गया। ठीक है, यहाँ पे आप एक इमेज देख रहे हैं, नामची, दक्षिण सिक्किम में जिला अदालत यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। अधीनस्थ अदालतों को कई अलग-अलग नामों से संबोधित किया जाता है। ठीक है, जैसे इन्हें ट्रायल कोर्ट या जिला न्यायालय कहा जाता है, अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश भी कहते हैं, प्रधान न्यायिक मजिस्ट्रेट, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, सिविल जज न्यायालय आदि नामों से बुलाया जाता है। कई सारे नाम होते हैं इन छोटी अदालतों के। आगे बढ़ेंगे, वेरी गुड। विधि व्यवस्था की विभिन्न शाखाएं कौन सी हैं, समझिए पॉइंट को। दहेज हत्या का ये मामला समाज के विरुद्ध अपराध की श्रेणी में आता है। ये जो दहेज हत्या का मामला है ये समाज के विरुद्ध अपराध की श्रेणी में आता है।
ये आपराधिक या फौजदारी कानून का उल्लंघन है। फौजदारी कानून के अलावा हमारी विधि व्यवस्था दीवानी कानून या सिविल लॉ से संबंधित मामलों को भी देखती है। ठीक है, फौजदारी और दीवानी कानून के बीच फ़र्क को समझने के लिए हमें थोड़ा और पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे समझिए, यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया है, आपको दोनों में अंतर पता होना चाहिए। देखिए, एक तरफ है फौजदारी कानून, दूसरी तरफ है दीवानी कानून। जो फौजदारी कानून है ये ऐसे व्यवहार या क्रियाओं से संबंधित है जिन्हें कानून में अपराध माना गया है। ठीक है, जैसे चोरी हो गई, दहेज के लिए औरतों को तंग करना हो गया, हत्या हो गई, ये सभी फौजदारी कानून के अंतर्गत आते हैं। जो दीवानी कानून है इसका संबंध व्यक्ति विशेष के अधिकारों के उल्लंघन या अवहेलना से होता है। जैसे आपने किसी, मान लीजिए मोहन का आपने उसका, उसके अधिकारों का उल्लंघन, जैसे किसी ने अधिकारों का उल्लंघन किया, ठीक है, या किसी ने किसी व्यक्ति विशेष को दंडित किया, उसके साथ गलत व्यवहार किया, इस तरीके से ना व्यक्ति विशेष के अधिकारों के उल्लंघन की अवहेलना से होता है। जैसे ज़मीन की बिक्री हो गई, चीज़ों की खरीदारी हो गई, किराया नहीं दिया मकान मालिक को, तलाक हो गया, ये सब संबंधी विवाद दीवानी कानून के अंतर्गत आते हैं। जो फौजदारी कानून है इसमें सबसे पहले आमतौर पर प्रथम सूचना रिपोर्ट यानी कि प्राथमिकी एफआईआर दर्ज कराई जाती है। इसके बाद पुलिस अपराध की जांच करती है और अदालत में केस फाइल करती है। यहाँ पे दीवानी कानून में क्या होता है, जिस जिस पक्ष को, जिस जो प्रभावित पक्ष है उसकी ओर से न्यायालय में एक याचिका दायर की जाती है। अगर मामला किराए से संबंधित है तो मकान मालिक या किराएदार मुकदमा दायर कर सकता है। यहाँ पे अगर व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसे जेल में भेजा जा सकता है, उस पर जुर्माना भी लगेगा। यहाँ पे अदालत राहत की व्यवस्था करती है। जैसे अगर मकान मालिक और किराएदार के बीच विवाद है तो अदालत ये आदेश दे सकती है कि किराएदार मकान को खाली करे, बकाया राशि चुका दें। ये इन दोनों में अंतर होता है। ठीक है, आइए आगे समझते हैं। क्या हर व्यक्ति अदालत की शरण में जा सकता है? समझते हैं पॉइंट को भाई, क्या हर व्यक्ति अदालत की शरण में जा सकता है? सिद्धांततः, सिद्धांत तो ये कहता है भारत के सभी नागरिक देश के न्यायालयों की शरण में जा सकते हैं, सभी नागरिक जा सकते हैं, कोई छोटा बड़ा अमीर गरीब नहीं है। इसका मतलब यह है प्रत्येक नागरिक को अदालत के माध्यम से न्याय मांगने का अधिकार है। जैसा कि पीछे पढ़ा हमने, न्यायालय हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो हमारे मौलिक अधिकार हैं उनकी रक्षा कौन करता है? न्यायालय। अगर किसी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, हनन हुआ है, तो वह न्याय के लिए अदालत में जा सकता है।
अदालत की सेवाएं सभी के लिए उपलब्ध हैं, लेकिन वास्तव में गरीबों के लिए अदालत में जाना काफ़ी मुश्किल साबित होता है, क्योंकि कानून प्रक्रिया में न केवल काफ़ी पैसा और कागजी कार्यवाही की ज़रूरत पड़ती है, बल्कि उसमें समय भी बहुत लगता है। अगर कोई गरीब आदमी पढ़ना लिखना नहीं जानता, उसका पूरा परिवार दिहाड़ी मजदूरी से चलता है, तो अदालत में जाने और इंसाफ पाने की उम्मीद उसके लिए बहुत मुश्किल होती है। इस बात को ध्यान में रखते हुए 1980 के दशक में सर्वोच्च न्यायालय ने जनहित याचिका यानी कि PIL की व्यवस्था विकसित की थी। इस तरह सर्वोच्च न्यायालय ने न्याय तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की पहुंच स्थापित करने का प्रयास किया। न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति या संस्था को ऐसे लोगों की ओर से जनहित याचिका दायर करने का अधिकार, अधिकार है जिनके अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। यह याचिका उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में दायर की जा सकती है। न्यायालय ने कानूनी प्रक्रिया को बेहद सरल बना दिया है। अब सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के नाम से भेजे गए पत्र या टेलीग्राम को भी जनहित याचिका माना जा सकता है। आप जो है पत्र भेज सकते हैं। शुरुआती सालों में जनहित याचिका के माध्यम से बहुत सारे मुद्दों पर लोगों को न्याय दिलाया गया था। बंधुआ मजदूरों को अमानवीय श्रम से मुक्ति दिलाने, बिहार में सजा काटने के बाद भी रिहा नहीं किए गए कैदियों को रिहा करवाने के लिए जनहित याचिका का ही इस्तेमाल किया गया था। अब आगे पॉइंट कहता है कि क्या आप जानते हैं कि सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में बच्चों को दोपहर का जो भोजन मिड डे मील दिया जाता है, उसकी व्यवस्था भी एक जनहित याचिका के फलस्वरूप ही हुई थी। कैसे हुई थी भाई, समझिए। पहला चित्र दिया गया है। वर्ष 2001 में राजस्थान और उड़ीसा में पड़े सूखे की वजह से लाखों लोगों के सामने भोजन का भारी अभाव पैदा हो गया। चित्र वन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे किस तरीके से सूखा पड़ी हुई है, बारिश नहीं हुई है, कोई फसल नहीं है, ज़मीन सब बंजर पड़ी है, इससे लोगों का जीवन बेहाल हो गया। ठीक है, भोजन का भारी अभाव पैदा हो गया। सरकारी गोदाम अनाज से भरे पड़े थे, बहुत सारा गेहूं तो चूहों की भेंट चढ़ गया था। इस स्थिति को देखते हुए People's Union for Civil Liberties यानी कि PUCL नामक एक संगठन ने सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की। याचिका में कहा गया था कि संविधान के अनुच्छेद 21 में दिए गए जीवन के मौलिक अधिकार, जीवन के मौलिक अधिकार का वर्णन अनुच्छेद 21 में है। कहता है कि जीवन के मौलिक अधिकार में भोजन का अधिकार भी शामिल है। राज्य की इस दलील को भी गलत साबित कर दिया गया कि उसके पास संसाधन नहीं है। फिर क्या हुआ, इसका बेस क्या था कि सरकारी गोदाम अनाज से भरे हुए थे। तब उच्च, तब सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि सबको भोजन उपलब्ध कराना राज्य का दायित्व है।
लिहाजा हुआ ये कि थोड़ा जूम कर लेते हैं, चलिए ऐसे पढ़िए। लिहाजा सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को आदेश दिया। क्या आदेश दिया? कि वो नए रोजगार पैदा करे, राशन की सरकारी दुकानों के जरिए सस्ती दर पर भोजन, सस्ती दर पर भोजन उपलब्ध कराए और बच्चों को स्कूल में दोपहर का भोजन दिया जाना चाहिए। न्यायालय ने सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन के बारे में रिपोर्ट करने के लिए दो खाद्य आयुक्तों को भी नियुक्त किया। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। आम आदमी के लिए अदालत तक पहुंचना, अदालत तक पहुंचना ही न्याय तक पहुंचना होता है। अदालतें क्या होती हैं कि नागरिकों के मौलिक अधिकारों की व्याख्या में एक अहम भूमिका निभाती हैं अदालतें। ठीक है, मौलिक अधिकारों की व्याख्या में, जैसा कि हमने उदाहरण में देखा, अदालत ने ही संविधान के अनुच्छेद 21 की व्याख्या करने के बाद ये कहा कि जीवन के अधिकार में भोजन का अधिकार भी शामिल है, जीविका का अधिकार भी शामिल है। इसीलिए अदालत ने राज्य को आदेश दिया कि वो दोपहर के भोजन की योजना मिड डे मील सहित सभी लोगों को भोजन मुहैया कराने के लिए आवश्यक कदम उठाए। लेकिन अदालत के कुछ फैसले ऐसे भी रहे हैं जिन्हें लोग आम आदमी के लिए नुकसानदेह मानते हैं, जैसे गरीबों के आवास अधिकार जैसे मुद्दों पर काम करने वाले जो कार्यकर्ताएं हैं, कार्यकर्ता हैं, उनका मानना है कि बस्तियों, झुग्गी झोपड़ियों को बेदखल करने के बारे में अदालत के द्वारा दिए गए हाल के फैसले पुराने फैसलों के विरुद्ध हैं। हाल के फैसलों में झुग्गी वासियों को शहर के घुसपैठियों की तरह देखा जा रहा है। जो बेचारे झुग्गी वासी हैं उनको माना जाता है कि ये शहर के घुसपैठिए हैं। यहाँ पे एक छोटी सी स्टोरी दी गई है, देखिए, आइए इसको भी पढ़ना जरूरी है क्योंकि यहाँ से ही प्रश्न पूछा गया, हम इसको छोड़ नहीं सकते। ठीक है, बहुत ठीक से समझिएगा। कहता है कि ओल्गा टेलिस बनाम बम्बई नगर निगम के मुकदमे में क्या हुआ कि न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण फैसला दिया। इस फैसले में अदालत ने आजीविका के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा बताया है कि जो आजीविका का अधिकार है वो जीवन के अधिकार का हिस्सा है। नीचे इस फैसले के कुछ अंश दिए गए हैं, इन्हें पढ़ने पर पता चलता है कि न्यायाधीशों ने जीवन के अधिकार को आजीविका के अधिकार से किस तरह जोड़ करके देखा है। जीवन के अधिकार में आजीविका का अधिकार शामिल है। अनुच्छेद 21 द्वारा दिए गए जीवन के अधिकार का दायरा बहुत व्यापक है। जीवन का मतलब केवल जैविक अस्तित्व बनाए रखने से कहीं ज़्यादा होता है। इसका मतलब केवल ये नहीं कि कानून के द्वारा तय की गई प्रक्रिया जैसे मृत्युदंड देने, उसे लागू करने के अलावा और किसी तरीके से किसी की जान नहीं ली जा सकती। जीवन के अधिकार का ये आयाम है। इस अधिकार का इतना ही महत्वपूर्ण पहलू आजीविका का अधिकार भी है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जीने के साधनों यानी आजीविका के बिना जीवित नहीं रह सकता। जीवन का अधिकार तभी पॉसिबल हो पाएगा जब उसको आजीविका का अधिकार मिलेगा।
किसी व्यक्ति को पटरी या झुग्गी बस्ती से उजाड़ देने पर उसके आजीविका के साधन फौरन नष्ट हो जाते हैं। वो झुग्गी बस्ती में रह रहे हैं, कुछ छोटा मोटा सामान बेच रहे हैं जिससे उनकी आजीविका चल रही है। यदि आपने उनकी झुग्गियों बस्तियों को उजाड़ दिया तो उनके आजीविका का साधन तुरंत नष्ट हो गया। अब उनका जीवन का अधिकार कहाँ रह गया, वो कैसे आगे सर्वाइव कर पाएंगे? ये एक ऐसी बात है जिसे हर मामले में साबित करने की जरूरत नहीं है। प्रस्तुत मामले में आनुभविक साक्ष्यों से ये सिद्ध हो जाता है कि याचिकाकर्ता झुग्गियों और पटरियों पर रहते हैं क्योंकि वे शहर में छोटे मोटे काम धंधों में लगे होते हैं। उनके पास रहने की कोई और जगह नहीं होती। वे अपने काम करने की जगह के आसपास किसी पटरी पर या झुग्गियों में रहने लगते हैं। इसलिए अगर उन्हें पटरी या झुग्गियों से हटा दिया जाए तो उनका रोजगार ही खत्म हो जाएगा। और फिर कंक्लूज़न ये निकलता है कि याचिकाकर्ता को उजाड़ने से वे अपनी आजीविका से भी हाथ धो बैठेंगे, इस प्रकार जीवन से भी वंचित हो जाएंगे। तो जीवन के अधिकार में ही आजीविका का अधिकार भी शामिल है। अब यहाँ पे जैसे पॉइंट कह रहा था कि हाल ही के फैसलों में क्या है कि जो झुग्गीवासी हैं उनको शहर में घुसपैठियों की तरह देखा जा रहा है, जबकि पहले फैसलों पहले जो फैसला था 1950 में ओल्गा टेले, टेलिस बनाम बम्बई नगर निगम, तो उसमें ये फैसला दिया गया जिसमें झुग्गी वासियों की आजीविका बचाने का प्रयास किया जा रहा था कि जो झुग्गी वासी हैं उनको वहाँ से ना हटाया जाए, उनकी आजीविका किसी तरह से बची रहे। न्याय तक आम लोगों की पहुंच को प्रभावित करने वाला एक मुद्दा ये है कि मुकदमे की सुनवाई में अदालतें कई साल लगा देती हैं, एक लंबा समय लग जाता है अदालतों को सही फैसला सुनाने में। इसी देरी को ध्यान में रखते हुए अक्सर ये कहा जाता है कि इंसाफ में देरी यानी इंसाफ का कत्ल है। ठीक है, यहाँ पे समझिए एक पॉइंट को। यहाँ पे कुछ महिलाएं आपको दिखाई दे रही होंगी जो बैठी हुई हैं। कहता है कि इस चित्र में 22 मई 1987 को मारे गए हाशिमपुरा के 43 मुसलमानों के कुछ परिजन दिखाई दे रहे हैं। ये परिवार पिछले 31 साल से न्याय के लिए संघर्ष कर रहा था। मुकदमा शुरू होने में जो इतना विलंब हुआ उसके कारण सितंबर 2002 में सर्वोच्च न्यायालय ने यह मामला उत्तर प्रदेश से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया। इसमें प्रोविंशियल आर्म्ड कॉन्स्टेबुलरी कॉन्स्टेबुलरी के 19 लोगों पर हत्या और अन्य आपराधिक मामलों के आरोप में मुकदमे चलाए थे। इस मुकदमे में 2007 तक केवल तीन गवाहों के बयान दर्ज किए गए थे। अंत में 31 अक्टूबर 2018 को दिल्ली उच्च न्यायालय ने आरोपियों को दोषी ठहराया। 24 मई 2007 को प्रेस क्लब लखनऊ में लिया गया ये फोटो है। कब ये घटना घटी थी? उन्नीस सौ सत्तासी को। फिर फैसला कहाँ पे आ रहा है? 2018 में। तो इतनी लंबी जो प्रक्रिया चलती है, ये, ये क्या है? इंसाफ में देरी यानी कि इंसाफ का कत्ल ही हो जाता है।
एक पॉइंट और बचता है, इसके बावजूद इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि लोकतांत्रिक भारत में न्यायपालिका ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। न्यायपालिका ने कार्यपालिका और विधायिका की शक्तियों पर अंकुश लगाया है और नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा भी की है। संविधान सभा के सदस्यों ने एक ऐसी न्यायपालिका का बिल्कुल सही सपना देखा था जो पूरी तरह स्वतंत्र हो। यह हमारे लोकतंत्र का एक बुनियादी पहलू है। तो आज का ये चैप्टर बहुत इम्पोर्टेंट था। अब इस चैप्टर से रिलेटेड जो पूछे गए प्रश्न है, आइए उनको समझते हैं। ये सारे प्रश्न 2023-24 में पूछे गए हैं। कहता है कि अभिकथन ए कारण आर को पढ़िए, उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। ए कहता है कि ऊपरी न्यायालय के फैसले नीचे की सारी न्यायालयों को मानने होते हैं। Very good. दूसरा पॉइंट कहता है कि भारत के पास एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है। क्या ये सही है? क्या इसमें आर जो है वो ए को एक्सप्लेन कर रहा है? यहाँ पे प्रश्न का आंसर है, कहता है जो फर्स्ट ऑप्शन है वो ये है कि ऊपरी अदालतों के फैसले नीचे की सारी अदालतों को मानने होते हैं। रीजन क्या है? रीजन ये है कि विभिन्न स्तरों की अदालतें सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और हमारे भारत में एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, जिस वजह से ऊपरी अदालतों के फैसले नीचे की सारी अदालतों को मान्य होते हैं। ये जो रीज़न है यहाँ पे आर, ये ए को एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा कि ए और आर दोनों यहाँ पे सही हैं, आर जो है वो ए को एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है। Option A is the right one in this question. अगला प्रश्न आपके सामने कहता है, स्कूलों में मध्याह्न भोजन की योजना का प्रावधान निम्नलिखित में से भारतीय नागरिकों को प्राप्त किस मौलिक अधिकार का विस्तार है? तो ये किस मौलिक अधिकार का विस्तार है? तो वो है हमारा जीवन का अधिकार, जीवन के अधिकार का विस्तार है, जिसमें आजीविका के अधिकार की भी बात की गई है, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँ प्रश्न का, देखिए यहाँ पे लिखा है, लिखा गया था कि अनुच्छेद 21 का में दिए गए जीवन के मौलिक अधिकार में भोजन का अधिकार भी शामिल है। इसका हवाला देते हुए यह याचिका दी गई थी कि जो भोजन स्टोर है उसको बच्चों तक पहुंचाना चाहिए, ठीक है। तो दोपहर का जो भोजन मिड डे मील दिया जाता है, इसको एक जनहित याचिका के यानी कि जनहित याचिका दी गई थी कि जो अनुच्छेद 21 का है इसमें जीवन का मौलिक अधिकार में भोजन का अधिकार भी है, तो जो भोजन स्टोर है सरकार के पास उसको जन जन तक पहुंचाना चाहिए। तो जीवन के अधिकार में हमारा यानी कि जो इसमें मौलिक अधिकार है वो जीवन का अधिकार है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अगर हम आगे बात करें इसमें तो यहाँ पे दिया गया है अनुच्छेद 21 की व्याख्या करने के बाद ये कहा था कि जीवन के अधिकार में भोजन का अधिकार भी शामिल होता है।
तो इसलिए ऑप्शन जो आपका बी रहेगा वो राइट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है कि इंसाफ में देरी यानी इंसाफ का कत्ल, ये मुहावरा भारत की न्याय व्यवस्था से जुड़ी निम्नलिखित में से किस समस्या को दर्शाता है? तो यहाँ पे प्रश्न का आंसर दिया है इंसाफ में देरी यानी कि इंसाफ का कत्ल, ये मुहावरा बताता है। देखिए, न्याय तक आम लोगों की पहुंच को प्रभावित करने वाला एक मुद्दा ये है कि मुकदमे की सुनवाई में अदालतें कई साल लगा देती हैं, अर्थात सुनवाई खत्म करने में एक लंबी देरी हो जाती है, बहुत समय लगता है। इसी देरी को ध्यान में रखते हुए कहा गया है इंसाफ में देरी अर्थात इंसाफ का कत्ल। तो इस प्रश्न में जो आंसर हमारा देरी वाला होगा, अर्थात यहाँ पे न्यायालयों के द्वारा सुनवाई खत्म करने में अप्रत्याशित देरी, इसी को इसी के आधार पर कहा गया है इंसाफ में देरी यानी इंसाफ का कत्ल। इतनी बात क्लियर है। अगला प्रश्न लेते हैं। कहता है कि विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के काम में हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं। यह कथन भारतीय संविधान के किस सिद्धांत को दर्शाता है? प्रश्न का आंसर यहाँ पे मिलेगा। जैसे कि हमको पता है कि संविधान में न्यायपालिका को पूरी तरह से स्वतंत्र रखा गया है। इस स्वतंत्रता का एक पहलू है शक्तियों का बंटवारा। क्या है? शक्तियों का बंटवारा। ठीक है, अब इसमें कहा गया है कि इसका मतलब ये है कि विधायिका और कार्यपालिका जो हैं ये न्यायपालिका के काम में दखल नहीं दे सकते, यानी कि विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के काम में हस्तक्षेप नहीं कर सकते। ये जो कथन है वो भारतीय संविधान के शक्तियों का बंटवारा, ये जो सिद्धांत है इसको प्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो आप भी ध्यान रखिएगा आपके एग्जाम के लिए विधायिका और कार्यपालिका न्यायपालिका के काम में दखल नहीं दे सकते। ये सिद्धांत शक्तियों का बंटवारा कहलाता है। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमारा ऑप्शन नंबर जो सी रहेगा वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट प्रश्न हमको मिलेगा, कहता है संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से किसके पास होता है? यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से न्यायपालिका के पास होता है। किसके पास? न्यायपालिका के पास होता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो सी रहेगा वह राइट हो जाएगा। संविधान की व्याख्या का अधिकार न्यायपालिका के पास होता है। अगला प्रश्न कहता है किस जीवन की वास्तविक घटना ने जीवन के अधिकार के हिस्से के रूप में आजीविका के अधिकार आजीविका के अधिकार को स्थापित किया? तो हुआ ये कि एक बार कुछ झुग्गी वासियों को मुंबई शहर से बाहर निकाल दिया गया था। ठीक है, जिस वजह ये क्या हुआ, ये जो घटना थी ये जीवन की वास्तविक घटना थी जिसने जीवन के अधिकार के हिस्से के रूप में आजीविका के अधिकार को स्थापित किया था। क्योंकि यहाँ पे ये आजीविका का अधिकार, ये बेचारे झुग्गीवासी जो थे बस्तियों में, छोटी छोटी बस्तियों में रह करके अपनी आजीविका चला रहे थे, इनको क्या हुआ कि मुंबई शहर से बाहर निकाल दिया गया था। तो इसलिए ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। अभी हमने पीछे प्रश्न में कहानी पढ़ी भी थी झुग्गी वासियों की, ठीक है, तो इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने कहता है कि किस स्थिति में भारत में न्यायपालिका के पास अधिकार है कि वो संसद के द्वारा पारित कानून को रद्द कर सकती है, किस स्थिति में? ठीक है, आपको अभी हमने बताया कि संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से न्यायपालिका के पास होता है। इस नाते अगर न्यायपालिका को ऐसा लगता है कि संसद के द्वारा पारित किया गया कोई कानून संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करता है तो वह कानून को रद्द भी कर सकती है। इसे न्यायिक समीक्षा कहा जाता है। तो ये तब होगा जब संसद के द्वारा पारित संसद के द्वारा पारित कोई कानून संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करता है। इस कंडीशन में न्यायपालिका के पास अधिकार है कि वो संसद के द्वारा जो पारित किया गया ये कानून है इसको वो रद्द कर सकती है यदि संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन होता है तब। ठीक है, इसलिए option number A is the right one in this question. आगे बढ़ेंगे, प्रश्न कहता है भारत के उच्चतम न्यायालय का मुखिया कौन होता है? प्रश्न का आंसर अभी हमने यहाँ पे पढ़ा था कि देश के मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया कौन होते हैं? तो देश के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया होते हैं। तो किताब में लिखा है कि देश के मुख्य न्यायाधीश, और हम यहाँ पे किस देश में रहते हैं? हम भारत में रहते हैं। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो उच्चतम न्यायालय के, उच्च न्यायालय के नहीं, उच्चतम अर्थात सुप्रीम कोर्ट के मुखिया होते हैं मुख्य न्यायाधीश। Option C is the right one over here. आगे बढ़ते हैं, प्रश्न कहता है जीविका के अधिकार को सुप्रीम कोर्ट अर्थात उच्चतम न्यायालय के द्वारा किस मौलिक अधिकार के एक अंग के रूप में स्थापित किया गया है? तो जो जीव जीविका का अधिकार है इसको जीवन के अधिकार के एक अंग के रूप में स्थापित किया गया है कि जो जीविका का अधिकार है वो जीवन का अधिकार का एक अंग है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, भारत में न्यायपालिका के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? न्यायपालिका के बारे में हमको पढ़ना है, यदि आप पढ़े होंगे तो आंसर टिक कर पाएंगे। न्यायपालिका के विभिन्न स्तर पदानुक्रमित व्यवस्था में नहीं है। एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश देश का सर्वोच्च न्यायाधीश होता है, या फिर उच्चतम न्यायालय के फैसले के खिलाफ एक उच्च न्यायालय में सुनवाई की मांग की जा सकती है। न्यायपालिका के विभिन्न सॉरी न्यायपालिका के विभिन्न स्तर एक दूसरे से अपील व्यवस्था के द्वारा जुड़े हुए हैं। प्रश्न कहता है कि कौन सा वाक्य सही है? तो यहाँ पे आंसर इसका मिलेगा और कह रहा है कि न्यायपालिका के बारे में हमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही है। तो न्यायपालिका में क्या है कि विभिन्न स्तरों की जो अदालतें हैं वो सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, यानी कि हमारे पास एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, ठीक है। और इस और ये जो न्यायिक व्यवस्था है ये अपील की व्यवस्था कही जाती है। क्या कही जाती है? अपील की व्यवस्था, यानी कि न्यायपालिका के विभिन्न स्तर एक दूसरे से अपील व्यवस्था के द्वारा जुड़े होते हैं। ऑप्शन आपका जो इसमें अपील व्यवस्था वाला रहेगा वो राइट हो जाएगा। यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे देखिए न्यायपालिका के विभिन्न स्तर एक दूसरे से अपील व्यवस्था के द्वारा जुड़े होते हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न लीजिए, कहता है निम्नलिखित में से कौन सा भारत में फौजदारी कानून से संबंधित है? फौजदारी कानून ऐसे व्यवहारों या क्रियाओं से निपटना जो कानून की दृष्टि में अपराध है, या फिर अपराध की जांच के बाद अदालत में मुकदमा दायर करना। नेक्स्ट कहता है यदि व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसे जेल भेजा जा सकता है या उस पर जुर्माना भी किया जा सकता है। तीसरा कह रहा है, लास्ट कह रहा है कि न्यायालय में याचिका केवल प्रभावित पक्ष की ओर से किया जा सकता है। अब इसमें अगर हम आपको बताते चलें, ये तो ये जो लास्ट वाला पॉइंट है ये तो हमारा दीवानी कानून का है, अभी हम लोगों ने पीछे पढ़ा था। चलो इसका आंसर नहीं दिखाते, हम आपको बता देते हैं। देखिए पहला पॉइंट इसमें ऐसे व्यवहारों या क्रियाओं से निपटना जो कानून की दृष्टि में अपराध है, ठीक है, जैसे चोरी, दहेज के लिए औरत को तंग करना, हत्या, ये सारे फौजदारी कानून से संबंधित हैं, ठीक है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया, सही है। फिर कह रहा है कि अपराध की जांच के बाद अदालत अदालत में मुकदमा दायर किया जाता है, ठीक है। ये क्या है? ये हमारा फौजदारी कानून से संबंधित है। सी कहता है कि अगर व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसे जेल भेजा जा सकता है, उस पर जुर्माना भी किया जा सकता है। ये भी हमारा फौजदारी कानून से संबंधित है। न्यायालय में याचिका केवल प्रभावित पक्ष की ओर से किया जाता है, ठीक है, ये हमारा दीवानी कानून से संबंधित है। किससे? दीवानी कानून से। तो इसमें हमारा ए बी सी तीन ऑप्शन राइट हो जाते हैं। कौन? ए बी सी जो है वो तीनों ही ऑप्शन फौजदारी कानून से संबंधित हैं। अगला प्रश्न लीजिए, भारत के पास एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है, निम्नलिखित में से कौन सा इस वाक्य की बेहतर व्याख्या करता है? देखिए, व्यक्ति उच्च न्यायालय जा सकता है अगर वो निचली अदालत के फैसले से संतुष्ट नहीं है। वेरी गुड। ऊपरी अदालतों द्वारा लिए गए निर्णय निचली अदालतों पर बाध्यकारी नहीं है। कौन कहता है बाध्यकारी नहीं है? बिल्कुल बाध्यकारी है। जो ऊपरी न्यायालयों ने ऊपरी न्यायालयों ने जो बात कह दी, जो उन्होंने फैसला दे दिया, जो निर्णय ले लिया, वो निचली अदालतों को मानने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका जो ए रहेगा वो राइट हो जाएगा, केवल ए सही है, ठीक है, बी गलत है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, शायद ये लास्ट प्रश्न रहेगा और हम आपसे कहना चाहेंगे क्लास कैसी रही आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। भारतीय न्यायपालिका बिना किसी भय अथवा बाहरी दबाव के कानून के कानून के शासन की रक्षा करती है तथा सरकार के कार्यों पर प्रभावी नियंत्रण बनाए रखती है, जिसकी वजह यह है कि भारत में न्यायपालिका की स्वतंत्रता है। भारत की न्यायपालिका पूरी तरह से स्वतंत्र है, न किसी नेता का न सरकार का कोई दबाव नहीं है। यही इसके पीछे रीजन है। ऑप्शन भी यहाँ पे राइट हो जाता है।
तो इस तरीके से प्यारे दोस्तों चैप्टर हुआ हमारा कंप्लीट और चार चैप्टर कंप्लीट हो गए, चार और रह गए, उसको हम फटाफट से कंप्लीट कर देंगे। क्लास कैसे कमेंट करके जरूर बताइएगा, अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जहाँ जहाँ उसके शेयर कीजिए। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।